तो दोस्तों, इस washing machine से पानी जो है वो आउट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे साफ़ करेंगे, आइए जानते हैं। इसको साफ़ करने का बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। स्क्रू ड्राइवर के मदद से इस कैप को हटाएँगे और कैप को हटाने के बाद इसमें देखिए एक नट है जो कि स्क्रू ड्राइवर से भी खुल सकता है, ठीक है। तो ये ज़्यादा टाइट होता नहीं है, इसको आराम से खोल, खोलेंगे। और खोलने के बाद तो इसको खोलने के बाद और ये जो नीचे वाला रोलर है, इसको आराम से निकालेंगे, ठीक है। बहुत ही आसान होता है निकालना। और ये देखिए कितना गंदगी भरा हुआ है, बहुत ही कचरा हो गया है, ठीक है। इसको साफ़ करने के बाद ये देखिए यहाँ पे ये जो है पानी यहीं से ड्रेन होता है, यहीं से आउट होता है। तो इस, इसमें देखिए एक जाली टाइप का होता है, ये भी जाम हो गया है। देखिए कितना ये कपड़ा का डस्ट है या क्या क्या, ठीक है। और ये जो पाइप दिख रहा है वो भी पूरी तरह से जाम हो चुका है। तो इसमें करना कुछ नहीं है, आपको सिंपली इसमें पहले पानी भरना है, ठीक है। पानी इसको पहले भरेंगे पूरा, पानी भरकर और इसमें कोई भी चीज़ स्क्रू ड्राइवर या कोई भी चीज़ हो उसको उसी में खरोदना है, ठीक है। और खरोदने के बाद फिर ड्रेन करके देखते हैं कि पानी आउट हो रहा है कि नहीं। हो सकता है कुछ फंसा होगा, ये हो सकता है जाए डस्ट पूरा जम गया होगा, ठीक है। तो ये ड्रेन करने के बाद देखते हैं पानी आउट हो रहा है कि नहीं। देखिए कचरा तो गिर रहा है लेकिन पानी उस तरीक़ा से आउट नहीं हो रहा है क्योंकि अभी साफ़ हुआ ही नहीं है, ठीक है। तो इसको साफ़ करते हैं, चलिए देखते हैं। आपके पास तार ब्रश या कोई भी चीज़ होगा, इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। अच्छी पूरा मतलब क्लीन तो नहीं होगा क्योंकि ये बहुत पहले का बैठा हुआ कचरा है। तो आप जितना मोटा मोटा इसमें कचरा दिख रहा है वो अच्छे से साफ़ हो जाएगा, तो उसे आपका पानी का जो निकासी है वो खुल जाएगा, ठीक है। तो अब इसमें देखिए पानी भर के देखते हैं, पानी पूरा भर लेंगे। और पानी अगर अधिक भरेंगे तो ज़्यादा प्रेशर आएगा, तो हो सकता है कुछ कुछ फंसा होगा तो आराम से निकल जाएगा। तो देखिए पानी भरने दीजिए। पानी भरने के बाद देखते हैं आउट करके पानी हो रहा है कि नहीं, ठीक है। अभी तो देखिए पानी प्रेशर में गिर रहा है, तो एक बार इसको और अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। देखिए साफ़ लगभग हो चुका है पूरी तरह से। ये जो है वो सब कचरा छोड़ेगा नहीं, ठीक है। बाकी जो पाइप है वो पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। तो अब इसमें पानी भरते हैं और देखते हैं कि कचरा आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसमें पानी खोलते हैं।
इसमें पानी भरने के बाद अब देखिए बहुत ही आसानी से ये पानी जो है आपका आउट होने लगेगा। तो सिंपली आपको आप घर में किसी मैकेनिक को बुलाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक स्क्रू ड्राइवर लेना है और घर में स्क्रू ड्राइवर तो आपके पास होगा ही, या किसी मैकेनिक से एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। और ये फ़िल्टर जो है इसको साफ़ करके आप खुद से लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ऐसा आसानी से बैठाने के बाद इसमें पानी भर के, तो पानी खोलने के बाद आप देखेंगे कि पूरी तरह से वो क्लीन हो चुका है। ये इसको भी हम ब्रश से साफ़ किए हैं। देखिए बैठा बैठाने में कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, क्योंकि इसमें लॉक होता है ऑलरेडी पहले से। इसको बैठा के और जो कैप था वो रेड वाला, उस कैप को लगा देंगे ताकि इसमें डस्ट डस्ट ना बैठे। ये हो गया टाइट, ठीक है। टाइट होने के बाद हम लोग पानी इसमें भर देते हैं। पानी भर जाएगा, ठीक है। भरने के बाद अब इसको हम लोग ड्रेन करके देखेंगे, पानी आउट करके देखेंगे कैसे हो रहा है, ठीक है। तो अब खोलते हैं और देखते हैं कैसे। देखिए पूरी तरह से क्लीन हो चुका है और बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।